गार्डन घूमने के बाद, मस्ती करने के बाद हम आ गए भैया के पास Chinese Bhel खाने। और पापा के बचपन में Chinese Bhel तो मिलता नहीं था, पर अभी हमारे बचपन में मिलता है। और ये कुछ ही सालों पहले इन्वेंट हुआ और इसे बनाना भी बड़ा इजी है। पहले पत्ता गोभी डालो, फिर सेव डालो और फिर शेजवान चटनी डाल करके अच्छे से मिला करके ये रेडी हो जाता है। और दोनों बाप बेटे ने इससे इतना कमा लिया है कि अब उन्होंने खुद का फ्लैट भी ले लिया है और आगे जो कमाएंगे उससे भैया अपनी शादी करेंगे। तो हमने भैया को तो पहले से ही बोल के रखा है कि अपनी शादी में हमें जरूर बुलाना। और फिर मुझे वेटर की तरह पहले सादिम को सर्व करना पड़ा, फिर खुद से मैं लेके आई। और जब मैंने Chinese Bhel खाया तो मेरे दोनों कान से धुआं निकल आया, क्योंकि Chinese Bhel थोड़ा स्पाइसी था और सादिम की तो हालत खराब हो गई। और पहले भैया दस रुपए का Chinese Bhel देते थे, लेकिन अब पंद्रह रुपए का कर दिया है ताकि शादी के पैसे जल्दी से जुड़ जाए। और हम खाते खाते खेलते खेलते लिफ्ट से होकर के आ गए घर। तो किस किस ने Chinese Bhel खाया है कमेंट में बताओ। इस वीडियो को लाइक करो। Thank you, bye.